हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आपका अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अड़सठवीं bpsc PT, अड़सठवीं bpsc PT के लिए ये जो सेशन है History का, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाले हैं और इसमें दोस्तों सिलेक्टेड टॉपिक बताया जाएगा और सिलेक्टेड टॉपिक इसमें बताया जाएगा और ये, ये अगर टॉपिक आप कवर कर लेते हैं तो पीटी में आपका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता। तो आइए हम लोग सबसे पहले प्राचीन इतिहास को कवर करेंगे, उसके बाद मध्यकालीन, उसके बाद आधुनिक की ओर आएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, प्राचीन इतिहास में आपको सिलेक्टेड टॉपिक पढ़ना है। तो सबसे पहले प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के बारे में ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ये चारों वेद को आपको पढ़ना है, ठीक है, प्राचीन भारत के इतिहास में, ठीक है। चलिए दूसरा नंबर, विदेशी यात्रियों से मिलने वाली जानकारी, इनमें पढ़ना है विशेषकर मेगास्थनीज, हेरोडोटस, हेंगसंग, फाहियान और बलूनी, इन इब्न बतूता और इतिसंग, इतने जो है विदेशी यात्रियों के बारे में पढ़ना है। Megasthenes, Herodotus, Hiuen Tsang, Fahien, Alberuni, Ibn Battuta और इतिसंग। तो जो फर्स्ट नंबर में प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के बारे में विशेषकर ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, और दो नंबर में आपको इतना विदेशी यात्रियों के बारे में पढ़ के जाना है, ठीक है। अगर इतना आप कवर कर लेते हैं तो आपका जो टॉपिक है इससे ही दोस्तों क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। अगर इतना कवर कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता। तो आप लोग प्लीज़ इस टॉपिक को अपने बुक में, अ, टिक कीजिए, अंडरलाइन कीजिए और इस टॉपिक को आपको विशेष रूप से ध्यान देना होगा। चलिए नेक्स्ट है पुरातत्व संबंधी साक्ष्य की जानकारी, हाथी का गुफा जो है वहाँ से आपको पढ़ना है, अभिलेख, सारे टॉपिक को कवर करना है, ठीक है। आइए अब हम बात करते हैं दोस्तों प्रागैतिहासिक काल के बारे में आपको पढ़ के जाना है, उसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ के जाना है, वैदिक सभ्यता, उसके बाद महाजनपदों का उदय, उसके बाद प्राचीन धार्मिक आंदोलन में दोस्तों आपको पढ़ के जाना है बौद्ध धर्म और इस्लाम धर्म। ऐसे धर्म तो बहुत होते हैं, शैव धर्म, वैष्णव धर्म, लेकिन आपको ये तीनों जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। बुद्ध और जैन तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इसको ज़रूर आप लोग पढ़ के जाइएगा, ठीक है। और आ-, अभी से आप लोगों के समय जो है काफ़ी समय है, अगर अगर टॉपिक को कवर किया जाए तो आसानी से आप लोग कवर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट है मगध राज्य का उत्कर्ष को पढ़ के जाना है। उसके बाद मौर्य साम्राज्य, ब्राह्मण साम्राज्य, उसके बाद शक कुशासन के पढ़ के, के बारे में पढ़ के जाना है आपको। नेक्स्ट है गुप्त काल, गुप्त काल का साम्राज्य पढ़ना है। उसके बाद दक्षिण भारत में प्रमुख राजवंश जैसे राष्ट्रकूट, चोल और चालुक्य, विशेषकर ये तीनों के रूप पढ़ के आपको जाना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है समावर्ती राजवंश का उदय, उसके बाद पाल वंश, गुज्जर प्रतिहार और परमा वंश के बारे में आपको पढ़ के जाना है। दोस्तों जब ले आप लोग गहराई में नहीं पढ़ेंगे आप लोग का सिलेक्शन नहीं होगा। अगर एमसीक्यू आप रट रहे हैं तो आप समझिए कि आप सिलेक्शन से निकल जाएंगे, क्योंकि आप लोगों को पीटी भी देना है, पीटी भी देना है और मेंस भी देना है, और मेन मेंस भी देना है और इंटरव्यू भी देना है। तो आप लोग जो है वह गहराई में पढ़ने का प्रयास करिए। ये दोस्तों पीटी का syllabus है और आपको अगर गहराई में पढ़ेंगे तो मेंस में भी काम देगा। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों, तो प्राचीन भारत के इतिहास में आपको सिर्फ और सिर्फ तेरह टॉपिक जो है वो पढ़ के जाना होगा और आप लोग तेरह टॉपिक को इतना बार पढ़ लीजिए कि ये दिमाग में रिकॉल हो जाए। कोई भी क्वेश्चन इस टॉपिक से आए तो किसी का गलती हो जाए लेकिन आपका गलती नहीं होना चाहिए। चलिए आइए हम मध्यकालीन भारत की ओर आते हैं। तो मध्यकालीन में विशेष टॉपिक आपको पढ़ना है दोस्तों, इससे बार-बार क्वेश्चन आते रहे हैं। आप देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाकर कि इससे ही क्वेश्चन आते हैं। तो इसमें दोस्तों पढ़ना है भारत पर अरबों का आक्रमण में विशेषकर आपको मुहम्मद, मुहम्मद गजनवी के बारे में पढ़ना है और मुहम्मद गौरी के बारे में पढ़ना है विशेषकर। चलिए नेक्स्ट है सल्तनत काल में आपको गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश। तो इतने सल्तनत काल में वंश हैं और भी वंश है, लेकिन विशेषकर आपको इसके बारे में डिटेल से पढ़ना है। तो भा-, भारत पर अरबों का आक्रमण में मुहम्मद गजनवी और मुहम्मद गौरी के बारे में, सल्तनत काल में वंशों के बारे में गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश, ये महत्वपूर्ण वंश है और आपको पढ़ के जाना होगा क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट है तीसरा विजयनगर साम्राज्य के बारे में आपको पढ़ के जाना होगा। नेक्स्ट है स्वतंत्र, स्वतंत्र प्रांतीय राज्य में कश्मीर, बंगाल में मेवाड़ और मालवा के बारे में विशेषकर आपको पढ़ के जाना चाहिए। नेक्स्ट है सूफी आंदोलन, सूफी आंदोलन को आपको एक बार देखना होगा। उसके बाद भक्ति आंदोलन में आपको विशेषकर रामानुजाचार्य, रामानंद, कबीर, गुरु नानक, तुलसीदास और मीराबाई रैदास। तो ये भक्ति आंदोलन में आपको पढ़ के जो है वह जाना चाहिए और विशेषकर इससे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। जैसे रामानुजाचार्य के बारे में पूछ दिए जाते हैं, तुलसी दास के बारे में पूछ दिए दिए जाते हैं, गुरु नानक के बारे में पूछ दिए जाते हैं। ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आपको पढ़ना ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट है मुगल साम्राज्य के बारे में आपको विशेषकर बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर और शाहजहां, औरंगजेब के बारे में विशेषकर पढ़ना होगा। दोस्तों इससे बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे छियासठवीं में पूछ दिया था कि जहांगीर का मकबरा कहाँ है, ठीक है, तो इस तरह का क्वेश्चन पूछे गए थे छियासठवीं bpsc में। तो इस तरह का क्वेश्चन जो है वो अड़सठवीं में नहीं पूछे जाएंगे। आयोग का निर्णय जो हुआ था छियासठवीं में पेपर लीक हुआ था आरा में, उसके लेकर कमेटी बैठाई गई थी। सो कमेटी पर बात विचार हुई, कमेटी बात विचार की और क्वेश्चन का लेवल जो है वह थोड़ा हाई कर करने जा रही है bpsc. तो आप लोग विशेषकर गहराई में पढ़ के जाइए, तभी आपका सिलेक्शन होगा, अदरवाइज आप समझ सकते हैं कितना लोग निकलते हैं, आप भी उसी के पात्र होंगे। चलिए नेक्स्ट है मुगल शासन व्यवस्था। मुगल शासन व्यवस्था में आपको विशेषकर मराठों का उदय, मराठों का उदय में आपको शिवाजी का उत्तराधिकारी के बारे में पढ़ना है। दोस्तों ये पीटी का syllabus है, ठीक है। अगर आप History में ऑप्शनल लिए हैं तो History का ऑप्शनल का जो मैं वीडियो बना दिया हूं, अगर वो नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट से देख लीजिएगा, नहीं तो लिंक जो है वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जा रहा है, वहां से आप लोग देख लीजिएगा। ऑप्शनल History का कितने कितने टॉपिक आपको पढ़ने हैं उसमें कवर किया गया है। आइए, तो मध्यकालीन भारत के इतिहास में मुख्यतः आपको आठ टॉपिक पढ़ना अनिवार्य है और इससे बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आइए आधुनिक भारत की ओर। दोस्तों प्राचीन भारत के इतिहास की बात करें एंसेंट की, तो एंसेंट में दोस्तों पांच या छः क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, छियासठवीं में आप लोग देखे होंगे। और मध्यकालीन की बात करें तो मध्यकालीन में दोस्तों छियासठवीं bpsc में एट से नाइन क्वेश्चन के बीच में पूछे गए थे। तो मध्यकालीन में यहाँ से क्वेश्चन कुछ इंक्रीज किए थे। और मॉडर्न की बात करें तो मॉडर्न से हर दम की बार छियासठवीं में भी 25 क्वेश्चन पूछे गए थे और कुल इतिहास से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो है वह 39 पूछे गए थे।
History से थर्टी नाइन छियासठवीं bpsc में पूछे गए थे। तो आप समझ सकते हैं हिस्ट्री का कितना महत्वपूर्ण योगदान है। तो आप लोग बिल्कुल पढ़ाई पर, अ, जो है वह अच्छे तरीके से कीजिए। चलिए नेक्स्ट है आधुनिक भारत के इतिहास में आपको विशेषकर दोस्तों पढ़ना है यूरोपीय कंपनी का आगमन में पुर्तगाली, अंग्रेज और फ्रांसीसी। इससे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं आपको। पुर्तगाली से, अ, आधुनिक भारत के इतिहास से आपको यूरोपीय कंपनी के आगमन से एक क्वेश्चन आपके निश्चित तौर पे रहते हैं। नेक्स्ट है मुगल सा-, मुगल साम्राज्य, मुगल साम्राज्य का पतन में आपको पढ़ के जाना होगा बहादुर शाह, जहांदार शाह, शाह आलम द्वितीय, मोहम्मद शाह और अहमद शाह। ये विशेषकर आपको ध्यान देना होगा इस सब के बारे में। चलिए नेक्स्ट है नवीन राज्यों का उदय में आपको पढ़ के जाना होगा बंगाल राज्य और मैसूर राज्य, सिख राज्य, ये जो है वो विशेष इंपॉर्टेंट है, इतने के बारे में आपको पढ़ के जाना चाहिए। नेक्स्ट है गवर्नर जनरल। गवर्नर जनरल में दोस्तों देखिए पहले बंगाल में गवर्नर आता था, उसके बाद गवर्नर जनरल आ गया, उसके बाद भारत का गवर्नर जनरल, फिर भारत का वायसराय। तो ये सब जो है वह इम्पोर्टेंट है। तो ऐसे पूछे सबसे, उम, पहले भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, पहले का गवर्नर जनरल कौन था, अंतिम वायसराय कौन था, तो इस तरह का क्वेश्चन बनते हैं। तो आपको सबसे पहले लॉर्ड क्लाइव के बारे में पढ़ के जाना चाहिए, उसके बाद वारेन हेस्टिंग्स के बारे में, कॉर्नवालिस के बारे में, विलियम बेंटिंक के बारे में, डलहौजी के बारे में, कैनिंग के बारे में, मेयो, लीटन, रिपन, कर्जन और हार्डिंग द्वितीय और लिन लिथगो के बारे में गवर्नर जनरल से इतना आप कवर करके जाएंगे और विशेषकर इतना बार आप पढ़ के जाएंगे कि इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में छूट ना पाए। चलिए नेक्स्ट है फाइव नंबर, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में विशेषकर आपको बिहार के संदर्भ में पढ़ना है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पूछ देता है दोस्तों एग्जाम में कि, अ, बाबू वीर कुंवर सिंह कहाँ से निवास करते थे और महत्वपूर्ण योगदान उनका क्या था, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं और ऑप्शन आपको दे दिए जाते हैं। ठीक है, चलिए बाबू वीर कुंवर सिंह से बारे में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हर बार क्वेश्चन एक रहता ही रहता है। चलिए नेक्स्ट है बंगाल विभाजन में दोस्तों अठा उन्नीस सौ पाँच ईस्वी की ईस्वी आपको पढ़ के जाना होगा। नेक्स्ट है गांधी युग में दोस्तों इससे बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। गांधी युग तो चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा आंदोलन, जालियांवाला बाग, असहयोग आंदोलन, चौरी चौरा, उसके बाद सबने अवज्ञा आंदोलन, दाढ़ी मार्च, भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस। उसके बाद दोस्तों गांधी से आप इतना कवर कर लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है जनजातीय, जनजाति में दोस्तों मज-, जनजाति मजदूर तथा किसान आंदोलन, उसके बाद जन जनजाति विद्रोह में चुआर हो और, उम, विद्रोह, रंपा, भील, खासी, मुंडा और कुकी कोल। तो इतने के बारे में आपको आधुनिक भारत के इतिहास से नौ टॉपिक है, उसको विशेषकर अच्छी तरह से खंगाल लेना चाहिए। और अंबेडकर के बारे में दोस्तों आपको विशेषकर पढ़ना चाहिए और गहराई में पढ़ना चाहिए। इसे बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब किया हु, हुआ था, किसके द्वारा हुआ था, ये छियासठवीं bpsc में पूछे गए थे। तो इतने आपको टॉपिक है और आपको विशेषकर ये सब के बारे में पढ़ के जाना चाहिए। तो ये सिलेक्टेड टॉपिक अड़सठवीं bpsc के लिए, और आप लोग अगर कमेंट करेंगे अगर अच्छा लगा है तो और भी टॉपिक पर बनाना, जैसे साइंस हो गया, उसके बाद पॉलिटी हो गया, इकोनॉमिक हो गया, ज्योग्राफी हो गया, अगर आप लोग कमेंट कीजिएगा तो हम इस पर ज़रूर एक वीडियो आप लोगों को बनाकर देंगे। और दोस्तों सिलेक्टेड टॉपिक पहले कवर कीजिए, उसके बाद अगर टाइम बचता है, क्योंकि बहुत अभी आपके पास टाइम है, और अगर सिलेक्टेड टॉपिक पहले कवर कर लीजिए, उसके बाद और जो बचे उसको आप लोग कवर करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। पहले दोस्तों आपको टारगेट होना चाहिए कि सिलेक्टेड टॉपिक को कवर करें, उसके बाद अगर सिलेक्टेड टॉपिक कवर हो गया है तो इसको ही बार बार रिवाइज करें, ठीक है। चलिए हम फिर नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you, thank you so much, नमस्कार।